हलो फ्रेंड्स वेलकम टू अक्यूब आई-एस चैनल गाइज आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं और टॉपिक इस कोरल रीफ कोरल रीफ पे यूपी एसी ने पहले भी कोशन पूछे हुए हैं और डैफिनेटली यह टॉपिक इतना कि हम इस टॉपिक को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करने वाले हैं और क्लास के लास्ट में मैं क्वेशन भी सॉल्व करने पाला हूं जो यूपी एसी ने पूछे हुए हैं और हम उन कंटेंट को भी कवर करेंगे जिस पर यूपी एसी इन फ्यूचर कोशन पूछ सकती है ठीक स्क्रीन पे यह सुन्दर सी आपको मरीन लाइफ दिख रही है यह कोरल है अब इसे हम और डीटेल में पढ़ेंगे जैसे हम साइट्स आगे बढ़ती जाएंगी हम इसे और डीटेल में पढ़ेंगे बट सी इस इस ब्यूटिफुली करलफुल मरीन लाइफ इस कोरल and trust me, इस coral को देखने के लिए लोग दूर दूर जाते हैं like Australia के North East के पार्ट पे जाते हैं जहांपे Great Barrier Reef है India में लक्षदीब जाते हैं इसे देखने के लिए it's a so beautiful place but concern इस समय ये है कि ये जो marine diversity है ये अभी खत्रे में है because of anthropogenic reasons हमने जिस तरह से environment को damage किया है हमने जिस तरह से climate change को बढ़ा दिया है ये marine life खत्रे में है and this is our news for today मैं news के बारे में थोड़ा बात करूँगा तो news ये है कि Australia ने finally ये confirm कर लिया है कि जो Great Barrier Reef है Great Barrier Reef है वो अब खत्रे में है और वहाँ पे coral bleaching हो रही है अब आपको पता चल रहा होगा कि मैंने बहुत सारे word बोल दिया है coral bleaching बोल दिया है coral reef बोल दिया है चिंता करने कोई बात नहीं है धीर धीर जब ये lecture खत्म होगा आपके सारे doubts clear हो जाएंगे ठीक है तो हो ये रहा है कि देखो ये Australia है अगर मैं थोड़ा सा ऐसे roughly diagram बनाऊ और यहां पे great barrier reef है ठीक है और ये कुछ भी नहीं है ये corals है ये coral reef है ठीक है और great barrier reef कैसे बनती है ये भी हम आज discuss करने वाले है ठीक है तो ये जो coral reef है और great barrier reef है ये bleach कर रही है यानि मतलब ये अपनी इसके जो important characteristic है उसको ये खो रही है marine diversity है उसका loss हो रहा है that is our news for today and we will cover the coral reef in great detail तो पहला हम समझने कुशिश करते है मैं आप से पूछता हूँ कि जब भी एक question दिमाग में आता है कि बही coral reef है क्या तो पहला सवाल आता है कि या कोई जानवर है ये कोई भूत है ये कोई पिशाच है ये कोई animal है क्या है coral reef तो पहला सवाल का अंसर करूँगा कि coral reef animals है तो first fact which we need to remember is that coral reefs are animals actually reef तो बादवे बनती है बट आप पहले coral समझो तो coral are animals ठीक है तो ये जो है ये मैं बोलूँगा कि they are they are made up of tiny animals जो corals है वो किस से बने होते है tiny animals से बले होते है और ये tiny animal कौन है polyps ठीक है tiny animals क्या है polyps है और ये tiny animal jellyfish and other sea organism है उनकी family से ही बिलॉग करते है तो आपको याद रखना है कि corals है वो tiny animals से बने होते है और वो जो tiny animal है वो coral polyps है अब हम coral polyps को भी detail में पढ़ेंगे इसमें बिल्कुल अगली slide में इसके बारे में है इसमें बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है तो पहला question जो दिमाग में आता है कि भाईया coral क्या है तो क्या answer करोगे तो answer करोगे कि coral animal है और ये जो coral animal है ये coral polyps वो animal क्यालाता है और ये coral polyps jellyfish kind of sea organism दिखता है और उसकी family से बिलॉंग करता है लेकिन इसमें पीजडी करने की जुरूद नहीं है आप सिर्प इतना याद रखिए कि जो corals हैं वो tiny animal coral polyps से मिलकर बने होते हैं अब coral polyps क्या होते हैं उसे समझने कुशिश करते हैं और फिर coral reef कैसे बनती है उसके वेपर आएंगे सबसे पहले बात करेंगे coral polyps क्या हैं देखो coral polyps हैं जो tiny soft organism हैं ठीक है और खास बात क्या होती है कि इनका जो skeleton है वो बहुत hard होता है और किसका बना होता है calcium carbonate का बना होता है तो याद रखिए कि they are animals ठीक है और इन animal का जो skeleton है ठीक है उनका जो skeleton है वो बहुत ही क्या होता है hard होता है और because of that hard skeleton ये coral reef को जनम देते हैं उसको अब भी थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं तो फिलाल आपको ये याद रखना है कि corals animals होते हैं और वो animal कौन होते है coral polyp्स होते है और coral polyp क्या है tiny soft bodied animals है ठीक है animals है और sea organism है और याद रखना ये इनका जो skeleton है वो बहुत hard होता है और किससे बना होता ही calcium carbonate किससे बना होता है अब कोरल रीफ कैसे बनते है वो समझाता हूं मैं हमने यह देख लिया कि कोरल बनी है इस एनिमल से अब क्या होता है कि वें इस एनिमल डाइज जब यह एनिमल मर जाता है न तो क्या होता है कि यह अपना स्केलटन छोड़ देता है और जब यह अपना इस स्केलटन छोड़ेगा तो वो hard base create करेगा तो वो क्या करेगा है कि hard base को create करेगा और जब वो यह hard base को create करेगा तो उस hard base पे other new baby corals develop होंगे फिर एक दिन ये बेबी कोरल्स भी मर जाएंगे, तो ये भी अपने स्केल्टन को छोड़ जाएंगे, ये भी केल्शियम कार्बोनेट को छोड़ जाएंगे, फिर उसके पर दूसरे भी बेबी कोरल्स आएंगे, इस तरह से क्या होगा, कोरल पे कोरल पे कोरल पे कोरल पे कोरल क्या समझ में आया कि coral जो reef है coral reef एक animal से मिलकर बना होता है that is coral polyp coral polyp एक animal है जिसका जो skeleton है वो किसका बना है वो hard है और skeleton हो बना है calcium carbonate का skeleton बना है और होता क्या है कि जब यह corals मर जाते हैं तो इस skeleton छोड़ देंगे और जो छोड़ देंगे तो एक hard base का काम करेगा और उस पर फिर other corals आएंगी वो जनम लेंगी फिर वो मरेंगी फिर दूसरे corals फिर दूसरे corals इस तरह से proper landform बन जाता है और यही landform दुम्हें दुनिया में बहुत सारी जगह मिलेंगे एक island की तरह जैसे भारत में क्या है लक्षदीप उसका आथ फिजी है इंडोनेशियन है तो मेनी कोरल आइलेंड्स यू कन फाइंड देया mechanism यही है देखो there are two type of coral hard coral and soft coral जाता difficult नहीं है यह hard coral मतलब जिनका skeleton hard है मैंने बताया कि जो calcium carbonate से बने हैं और वो एक island form कर सकते हैं soft coral नहीं कर सकते ऐसा बस इतना याद रखना है बिल्कुल भी important नहीं है exam point of view से बस complexity के लिए मैंने इसे add किया है आगे बात करेंगे कि एक अच्छे coral की growth के लिए क्या conditions होनी चाहिए slide पर लिखा है लेकिन मैं जो बोलूँगा उसको ध्यान रखना है सबसे पहले बात यह warm water को प्रिफर करती है ठीक है यह किसको प्रिफर करती है warm water को मतला पानी लगबग लगबग यह इस तरह से है तो almost जो कोरल्स है वो आपको टॉपिक्स के बीच में जादा मिलेंगी ठीक है मिल तो कहीं पर भी जाएंगी लेकिन mostly they are fine in tropics so they prefer the warmer water गरम पानी को प्रिफर करती है हमेशा याद रखिए ठीक है तो mostly यह लोग आपको मिलेंगी 30 degree north से 30 degree south अब यह hard and fast नहीं है कई discuss करने लग जाओ कि अजी साब दूसरी किताम में तो 31 लिखा है मैंने का कि generally most of time यह इस ही रेंज में मिलती है अब एकार डिग्री उपर एकार डिग्री नीचे से exam में आपको परिशान नहीं किया जाएगा mostly they are found in tropical waters remember this first fact second ना इनको ज्यादा साफ पानी पसंद है ना इनको ज्यादा सलाइन पानी पसंद है moderate water मतब ना तो बहुत ज्यादा salt हो और ना बिल्कुल fresh हो तो एक चीज़ दूसरी चीज़ आपको यह याद रखनी पड़ेगी पहला पहला ट्रोपिकल वोटर प्रफर करते हैं यह लोग दूसरा moderate salt होना चाहिए इसके अंदर ठीक है depth थोड़ी shallow होनी चाहिए ठीक है depth कैसी होगी पानी की shallow तो shallow depth का मतलब है कि sunlight सही से penetrate करे तब इनके लिए अच्छा होगा तो तुम्हें क्या-क्या समझ में आया कि coral grow होने के लिए क्या चाहिए coral grow होने के लिए सबसे पहले बात तो पानी की depth ज्यादा नहीं होनी चाहिए दूसरी बात आपको यह आद रखनी है कि पानी गरम होना चाहिए ठीक है तो tropical waters is perfect one और तीसरा मैं आपको बताया कि पानी इनना ज्यादा fresh हो यानि इतना fresh भी नहीं हो कि बिल्कुल salt नहीं है और कि उसमें nutrient ही खतम हो गए और इतना salty भी ना हो कि उसमें बहुत ही ज्यादा मतलब salt है कि भई nutrient ही खतम हो गए तो मतलब moderate level का salt होना चाहिए उसके अंदर अगर मैं सही कहूं तो 30 ppm salinity हो तो it's perfectly fine तो अगर मैंने लिखा है कि stable climate conditions climate बहुत जादा change ना हो ऐसा नहीं है कि अभी अभी माली जाए यहाँ पर मांसून climate है फिर उसके बाद में China type climate हो गया मैंना climate बहुत जल्दी से change नहीं होना चाहिए ठीक है उसके बाद में warm water और perpetually होना चाहिए मतला हमेशा warm water रहना चाहिए ठीक है shallow water होना चाहिए clear salt water यहाँ लिखा है बट मेरा कहने का मतला है कि बिल्कुल fresh भी नहीं होना चाहिए ठीक है और highly salt भी नहीं होना चाहिए मैंने बताए कि around 30 ppm salinity is perfectly okay with this this क्या बोलते है corals abundant plankton यह important है देखको आपको पताओ कि corals survive कैसे करते देखको कोई भी survive करेगा तो खाना पीने यह साथ तो सब चाहिए ना किसी को भी तो coral है वो जो phytoplankton वहाँ पे है jet hydroy उसके साथ में क्याया है simbytic relation में रहते हैं मैं इसको अभी कर बताओंगा जब आगे है तो क्या होते है कि जब यहingers है वह jus ontally के साथ में semi talk relations में रहते हैं तो होता क्या है कि यह दोनों एक दूसरे को support करते हैं आप मैं बताओ उसर टेया है देखको जू जेंथली क्या है, plant है, plant क्या करता है, photosynthesis करके food prepare करता है, और उस food पे कौन निर्भर है, corals, और coral उन जू जेंथली को रहने के लिए जगे देते हैं, तो इन दोनों का symbiotic relation है, जू जेंथली को घर मिल जाता है रहने के लिए, तो इस तरह की symbiotic relation में रहते हैं और जब coral bleaching होती है तो क्या होता है कि यह जू gently है ना यह छोड़ के चला जाता है कि इसको छोड़ के चला जाता है corals को अब coral के पास food नहीं रह पाएगा तो eventually they die और जो beautiful colorful आपको मिल रहा था corals नहीं मिल पाएगा नहीं तो मैंने बताया कि आपको तीन चर्चीज़ें याद रखनी है warm water हो moderate salinity हो उसके बाद में moderate salinity हो और shallow water हो मैं तो तीन बाते ही आपको बताऊंगा बहुत और भी अच्छी चीज़ें बताऊंगा याद रखना coral का जो color है वो coral का coral का अपना color नहीं होता है coral का color जो gently की वजए से उसके अंदर आता है पैरा चीज़ आप यह याद रखिए ठीक है यह भी मैंने यहाँ पर बता दिया है और इसका जो symbiotic relation है वो भी मैं आगे discuss करने वाला हूं आप बस वीडियो में मेरे साथ चलते रही है यह ग्लोबल डिस्ट्रिबूशन है corals का देखो mostly corals आपको यहाँ मिल रही है थोड़े corals आपको यहाँ भी मिल रहे हैं लेकिन एक चीज किलियर दिख रही है एक चीज यहाँ पर किलियर दिख रही है हम सब को कि जो corals है वो equator के आसपास है यह tropics के बीच में है देखो mostly जो corals है वो concentrated है प्रॉपिक्स के आसपास और एक बहुत ही बहतरीन fact बढाता हूं कि 50% coral यह more than 50% coral वो इस region में है Indonesia, Fizzi, Australia, New Papua Guinea तो यहाँ पे more than 50% corals है guys यहाँ पे दिस्ट्रिबुशन हमेशा से एक्जाम के लिए important रहा है तो I just want to I just want to give you the brief information about this this distribution that you can solve the question toh मेरा कहनने का मतलब यह है कि जो corals है वो mostly मिल रही है त्रॉपिक्स के बीच में एक खास बात discuss करना चाहूंगा कि देखो west की तरफ नहीं मिल रही है west की तरफ नहीं मिल रही है mostly east की तरफ ही मिल रही है यह बात और दिख रही है आपको क्योंकि west की तरफ यहां पे cold currents है तो पानी धंडा हो जाता है सबसे पहली बात तो टॉपिक्स के बीच में ही मिलेंगी और continent के भी eastern side में मिलेंगी west side में नहीं मिलेंगी मतलब इस तरफ corals कम है इस तरफ coral अच्छा खासा है Australia में ही देख लो यह बात Australia में ही देख लो नहीं यह बात कि इधर coral बहुत जादा है इधर उतना coral नहीं है तो reason क्या है इसके पीछे इसके पीछे simple reason है कि यहां पे cold currents होती है west की तरफ तो west की तरफ cold current है तो पानी गरम नहीं रह पाएगा और पानी गरम रहना coral के survive के लिए important है समझ में आ गया तो मुझे बताओ coral का distribution कहां होगा फिर से मेरे साथ बोलेंगे coral का distribution कहां होगा ट्रॉपिक्स के बीच में ज्यादा तर जो concentration है coral का वो कहां होगा continent के eastern part पे western part पे क्यों नहीं होगा क्योंकि cold currents होती है तो पानी ठंडा नहीं रहेगा और more than 50% coral कहां मिलेंगी Australia, Fizy, New Papua Guinea, Indonesia in this region इसकों coral triangle भी बोलते हैं this area is called the coral triangle remember these facts distribution clear है सबको, कोई doubt नहीं है अब बात करूंगा कि तीन तरह की coral मिल सकती है fringing reef, barrier reef, atoll यहीं पे clear कर लेना कि क्या scene है, देखो होता क्या है कि already मान लीजे कि एक land form है और generally यह ऐसा होता है कि यह land form कहां होगा और यह और यह और यह अगर यह कोई वाटर बोड़ी है तो उसके कोस्ट का एरिया होगा, वहां भी कोई land form हो सकता है तो corals क्या करेंगी पहले इसके सहारे अपने यहां पे colony बनाएंगी और settled होना शुरू होगी तो इस तरह जब coral बनती है तो उसे बोलते हम fringing reef clear रहेगा कि पहले से कोई land form बना है यह land form पानी के अंदर एक volcanic island भी हो सकता है यह land form किसी भी water body के कोस्ट के उपर कोई land form हो सकता है तो उस land form के किनारे किनारे पे coral develop होना शुरू हो जाएंगी colonize होना शुरू हो जाएंगी और इस तरह से जो coral बनता है उस coral को हम लोग बोलते है fringing reef ठीक है अब क्या होगा माल लेते हैं कि यह हमारा coral बन गया ठीक है इस तरह से coral बन गया जैसे माल लीजे यहां पे धीरे-धीरे coral develop हो रहा है ठीक है अब माल लेते हैं कि थोड़े टाइम के बाद में यह जो land form है यह erode हो गया यह land form erode हो गया because of various seasons oceanic wave erode कर देती है wind से erode हो जाता है माल लीजे erode हो जाता है और अलग हो गया अब coral तो यहां रह गई है ठीक है और अब यह जगे पानी आ गया है यह एरिया तो अब इरोड हो गया ना तो इसे क्या बोलते है हम लोग barrier reef क्या बोलते हैं इसे हम barrier reef और barrier reef का सबसे बड़िया example जो हमने शुरू में डिसकस किया great barrier reef जो Australia के अंदर मिल रही है ऐसे ही है यह Australia का coast है यह यहां पर पानी है और यहां पर क्या है great barrier reef अब तो मुझ से पूछ रहोगी कि भया हवा में कैसे आ गया यह तो मैंने शुरू में बताए था coral के क्या कहानी है coral animal है skeleton calcium carbonate का है मर जाएंगे base बनाएंगे skeleton छोड़ देंगे वह hard base बनेगा फिर उस पर coral आएगी फिर वह भी मर जाएगी तो फिर उसका भी hard base रह जाएगा ऐसे develop होके तो बनता है coral landforms और coral reef ऐसे तो बनती है तो वही हुआ होगा यहाँ पे और landform यहाँ आ गया और मान लिजे कि अब और erosion होता है और यह वाला पाड भी गाएब हो जाए तो चारव तरप coral दिखेगी और देखो नीचे landform है तो इसे बोलते हैं हम लोग अटोल लक्षदीप में बहुत अटोल्स हैं मालदीव में अटोल्स हैं और mostly अटोल्स आपको इंडिया नोशन रीजन में ही मिलेंगे पहले ऐसे था side-side में coral develop होना शुरू हुई इसको हमने fringing reef बोला फिर यह वाला part erode हुआ तो थोड़ा सा corals और इस island के बीच में connection टूटा and we call it the great barrier reef और बाद में यह develop हो यही पूरा ही erode हो जाता है बहुत सालों में तो चावो तफ रीफ ही रह जाएगी यह part नीचे है और उपर इस reef के इस तरफ पानी-पानी है and then we call it atoll ठीक है जैसे मालदी में अड्डू atoll China develop कर रहा है इसको clear रहेगा यह सब बाते मुझे बताओ इन तीनों में कोई दिकत now you should not feel any difficulty in defining what is the fringing reef what is the gate barrier reef and what is the atoll you should have crystal clear understanding जो मैंने बताया कि coral bleaching को हम समझने कुशिच कर रहे है अभी तक हमने कोरल को समझ लिया है कोरल को survive के लिए क्या conditions नहीं कहां मिलती है ठीक है type of corals क्या है coral वास्ता में खुद क्या है यह सब समझ लिया है कैसे coral islands बनते है जब मैं लक्षदीप पढ़ाऊंगा तब मैं फिर वापस से बताऊंगा कि लक्षदीप कैसे बना है फिलाल भी यह याद करो कि survive कैसे करती है coral तो मैंने बता कि coral जू जैन्थली यह क्या है plant है याद है का algae है यह एक algae है ठीक है तो यह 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 plant है एक second तो यह क्या है एक plant है और autotroph है जो photo synthesis करके क्या कराती है खाना बनाती है और यह खाना कौन consume कर लेता है coral तो जू जैन्थली coral को खाना देगी और coral जू जैन्थली को रहने के लिए जग्या देगा इस तरह से यह दोनों क्या रहते हैं symbiotic relation में रहते हैं और survive करते हैं यह बात clear है कि जू जैन्थली जू जैन्थली एक algae है phytoplankton है और एक plant है और आपको पता है कि plant autotrophs होते हैं खुद का खाना खुद बनाते हैं animals autotrophs नहीं होते हैं ठीक है तो generally I am not giving you any extreme status generally animals नहीं होते हैं बट जैसे कुछ animals हैं जो ocean bottom पे हैं वो कीमोथ synthesis करते हैं बट वो चीज है अभी आज हमारे subject का part नहीं है बट आप यह देखिए जू जैन्थली phytoplankton है sunlight को use करके photosynthesis से खाना बनाती है coral consume that food और coral जू जैन्थली को क्या देंगे रहने की जगे देंगे और दोनों से antibiotic relation में रहते हैं इस तरह से coral survive करती है अब हो क्या रहा है इस मुद्धे पर आते हैं अभी तक तो बेसिक पढ़ रहा है कि corals क्या हैं कहां मिलती हैं क्या conditions उनके survive करने की हैं किन conditions में वो grow कर सकती हैं अब हो क्या रहा है समझते हैं अब हम दिक्कत हो रही है coral bleaching की जो सुन्दर सा color दिखाता ना पहली slide में वो color गाय हो रहा है और बिल्कुल सफेद दिख रही है corals सफेद दिखने का मतलब यह coral मर रही है ठीक है और coral मर रही है तो यह coral के लिए बुरा नहीं है यह हम मानों के लिए बुरा है और अभी मैं इसको discuss करूँगा क्यों हो क्या रहा है guys तीन चीजें हो रही है मेल ली एक तो climate change हो रहा है climate change में क्या है कि temperature लेको already इनको वैसे warm temperature जे लेकिन वो warm temperature बहुत जादा exceed कर गया है warm का मतलब यह मैं समझेना कि 50 degree celsius warm मतलब moderate temperature 27 degree, 30 degree और climate change से क्या हो रहा है कि पानी घरम हो रहा है ocean का एक extreme level पे उससे क्या हो रहा है कि जो gently उनको खाना दे रही थी वो गायब हो रहा है वो छोड के जा रही है corals को अब coral खाएंगे क्या and that is why coral are dying तो first reason जो coral का है वो यह है कि change in ocean temperature very very important because of climate change ocean temperature changing और ocean temperature changing and there is full crisis for the coral and coral are dying second बात करने कोशिच करेंगे pollution यह polluted पानी में नहीं रह सकती है they need fresh water ठीक है polluted पानी में क्या हो रहा है algae bloom हो जाता है अब जब algae bloom होगा क्या होता है कि जैसे मान लीजे कि आपका agriculture का जो run-off है agriculture में आपने जादा पानी दिया वो पानी भै करके सामूंदूर में चला गया अब agriculture के पानी के अंदर nutrients से और वहाँ पे algae bloom हो जाता है वहाँ बहुत सारे algae's बन जाती है वो algae's क्या करेंगी food consume कर जाएंगी जो food available नहीं होगा अब corals के लिए ठीक है pollution में एक और खास बात होती है कि जब pollution बढ़ जाएगा तो pollution बढ़ने की वज़े से biological oxygen demand भी बढ़ जाती है पानी के अंदर क्योंकि अब decomposition बढ़ जाएगा क्योंकि वहाँ पर जादा animals है जादा diversity बढ़ रही है तो वहाँ पर क्या होगा कि decompose करने के लिए जादा oxygen चाहिए तो biological oxygen demand बढ़ जाएगी अब इसलिए कम oxygen रहेगी corals के लिए तो यह pollution के side effect है जो coral को affect कर रहे है ओवर exposure से temperature बढ़ जाता है ठीक है तो यह main reason जो हमारे सामने है वह है coral bleaching को तो दो main reason मैं आपको दूँगा pollution, over exploitation of the ocean resources ठीक है उसके बाद में fishing, over over fishing तो यह सब चीजे है जो climate change, यह सब चीजे हैं जिससे coral को नुकसान पहुच रहा है इस वक्त और वह bleach कर रही है ठीक है तो इसलिए corals are dying and this is the coral bleaching, coral bleaching समझ में आ गया कि coral are dying, ठीक है और जो symbiotic relation है वो उनका टूट रहे जो gently के साथ में और अब मैं आपको बताऊंगा कि coral हमारे क्यों हमियत है और coral का मरना उनके लिए इतना हमियत नहीं है जितना हम मानवों के लिए रहने के लिए important है देखो पहले यहाँ यह fact मैंने पहले बताऊंगा कि more than half of the world's coral कहां मिलेगी Australia, Indonesia, Philippines, New Papua Guinea, Fizzy and Maldives ठीक है यह कोई दिक्कत नहीं है अब यहाँ देखो 1% of ocean floor को पे coral हैं लेकिन 25% marine life को support करती है 1% अगर कोरल मर गई तो इस लाइफ का क्या होगा सोच रहे हो कितना चादा ecosystem imbalance आजाएगा सेकिंड अकर बात करने के कोशिच करूं तो तिजास्टर मेनेजमेंट में मदद करती है सत्यानमें पर्सेंट वेव एनरजी को रिड्यूस कर देती है कोरल्स नहीं तो जो टाइट्स उठते हैं ना जो सुनामियां आती है वो जाधा आएंगी अब जाधा इंपैट करेंगी हुमिन को क्योंकि यह जब कोरल वहां होती है ना तो यह जब कोरल ऐसे खड़ा है पूरा कोरल्स इस तरह ऐसे कोरल्स है मान लीजे से लोगों को फ्लड से बचाती है यह और बहुत सारी चीज़े बताता हूं मैं पुलूशन कंट्रोल करती है पुलूशन कंट्रोल करती है ठीक है यह बहुत सारी मरील लाइफ को सपोर्ट करती है जिसका मेडीसनल परपस है बहुत सारी फिशेस को ये घर देती है, जिन फिशेस को हम लोग जो फिशिंग कम्यूनिटी है, वो यूज करती है, अपने सर्वाइव के लिए, तो मुझे बताओ, कोरल अपने लिए जदे इंपोर्टेंट है या मानवों के लिए जदे इंपोर्टेंट है, हमाई लिए करो मरीन रिसोर्स का, हो जाएगा सौल, ग्लोबल कम्यूनिटी को साथ आने की जरूत है, एक देश के बसका नहीं है यह, जिस तरह ऐसे आप बेसिक बेसिक चीजों के लिए लड़ते होना, उस तरह से कोरल के लिए भी लड़ना होगा, because human life is at stake, ठीक है, तो गाइस यह मेरा कोरल पर आपके सामें लेक्चर था, I hope I did justice to the topic, अब last में recall करते हैं, आपने क्या सीखा है, एक question के through, ठीक है, और उसके बाद हम लोग आज session wrap up करेंगे, फिर से मैं मिलूँगा आपको one of the important topic, तो पहले हम question करेंगे, तो मेरा, एक चीज में हैं discuss करना चारा था, वो की लक्ष जैसे मैं ने शुरू में समझाया, कोरल है, केल्चियम कार्बोनेट का स्केल्टन है, मरे एक हाड ग्राउंड बनाया, फिर दूसरे कोरल साय, वो यहां सर्वाइव किये, यह मरे हाड ग्राउंड बनाया, फिर तीसरे टाइप के और ऐसे बनता, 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 एक ब डीजी चैनल से अलग होता है मेन लक्षदीप से मिनिकॉय, एक चीज़ याद रख सकते हो, कारवती याद रख सकते हो, अगाती भी न्यूज में था, तो तीनों याद रखो, अगर तीनों आईलंड को मैं देखू, अगाती, कारवती और मिनिकॉय, तो सबसे नौर्थ में अ UPSC क्या करेगी कि कोरल न्यूज में है लक्षदीप कोरल है तो बेसिक लक्षदीप को पूछ सकती है वो मज़ा डिटेल में कवर नहीं कर सकता विकोज ताइम का मेरे पास कंस्टेंट है बट आपको आइडिया मिल गया है कि आपको थोड़ा लक्षदीप भी देखना होगा लिटल बिट मैंने यहाप आप आपको कवर करवा दिया है कैसे बना है वो मैंने आपको बता दिया है ठीक है कंस्ट्र फॉलएंग स्टेट्मेंट्स मुझे लगता है कि अब यह कोश्चन आपको जादा मुश्चे लहीं करना चाहिए अब दोनों में से देखना है तो हमें सिफ तीस रवा देखना है कोरल रिफ होस्ट फार मोर नंबर अफ अनिमल्स फाइला देन दोस होस्टेड वाइद ट्रॉपिकल रैन फोरेस्ट बिल्कुल सही स्टेट्मेंट है कान मैंने बताय था कि ट्रॉपिक एक परसेंट एक परसेंट ओशन फ्लोर है लेकिन 25 परसेंट मरीन लाइफ को सपोर्ट करता है कितना 25 परसेंट और इतना तो ट्रॉपिक एंड फोरेस्ट नहीं करता है तो इसस्टेट्मेंट विल बबी क्रेक्ट और यूर आंसर विल बी बर फिर से बोल राहा हु पूरा कंटेंट वा पस से जाईिे एक बार देखे मैं फ़िर से एक बार रिवायज करेता हूं 2-2 मिंट लेंगे 黄ः क्या है कोडल एनिमल है कोड़ पॉलिप और ऐसे से हैひ a जैली फिश वाली फैमिली से यह बिलोंग करता है इतना पी देमिली मत कर ना पीज़ नहें आगर पायगा फिर फिर 想ी आप दंती निया हो बेटा कोड़ा है इसलिचे करने पाली इसका skeleton है, वो calcium carbonate का बना होता है, और coral island मनने के भी यही कारण है, कि जो मरता है, तो skeleton छोड़ता है, तो hard base बन जाता है, फिर उस पर दूसरे coral आते है, वो नया base जुड़ते जुड़ते जुड़ते, पानी से उपर आता है, और क्या बन जाता है, और coral island मन जाता है, हमेशा ऐसा ही होता है, फिर मैंने बताया था, conditions क्या-क्या है, साफ पानी होना चाहिए, moderate salinity होनी चाहिए, ठीक है, उसके बाद मैंने बताया था, warm water होना चाहिए, shallow depth होनी चाहिए, या तक लो ये चार बाते, mostly कहा मिलता है, ट्रॉपिक से मिलता है, कहा मिलता है, east coast से मिलता है, क्योंकि west coast, मैं यह नहीं कर आ, west coast पे नहीं है, मैंने कहा, mostly east coast से मिलता है, कारण क्या है, कि west coast पे ocean currents होती है, cold ocean currents होती है, तो पाई ठंडा कर देंगी, इसको तो गरम पानी चाहिए, coral beach, geogenthali के साथ में, symbiotic relation में रहता है, और geogenthali हैं, जो इसको color देती है, coral का अपना कोई color नहीं होता, और जब वो छोड़ के जाएगी, तो coral color तो खो देगा न, तो सफेद दिखेगा, इसे हम क्या हो लेंगे, coral bleaching हो लेंगे, geogenthali को क्या देती है, खाना, और coral geogenthali को क्या देता है, रहना, ठीक है, तो यह हमने cover किया, in great detail, मैं फिर से मिलूँगा आपको, एक नए topic के साथ में कल, ठीक है, तब तक के लिए, आप पढ़ते रहिए, और हमारे चैनल को अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो आप सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको कोई भी question है, इस topic से लिएड, आप comment box में लिखिए, मैं उस question को जरूर आंसर करूँगा, up to my best knowledge, ठीक है, thank you so much,